अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं mutton masala chops की recipe. तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है एक किलो मटन के चॉप्स। इसको हमने अच्छी तरह से वॉश करके रख लिया। ये देखिए, इस तरह के हमने चॉप्स ले लिए हैं। तो अब हम इसको पहले मैरिनेट कर लेते हैं। मैरिनेट के लिए हम डाल देंगे वन एंड हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसके बाद एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे कच्ची पपाई का पेस्ट। इससे मटन बहुत जल्दी गल जाता। और एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे चॉप्स के साथ। तो हड्डियाँ चुभ जाएँगी हाथों को, इसलिए हम इस तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। और इसको हम रेस्ट करने के लिए रख देते हैं कम से कम आधे घंटे के लिए। तो नेक्स्ट हम ले लेंगे यहाँ पर 200 ग्राम दही और ये 15 काजू हैं और ये तीन कटी हुई प्याज को हमने तल के रख लिया है ब्राउन करके। तो हमें कुछ चीज़ों को ग्राइंड कर लेना होगा। ये जो दही हमने आपको बताया था वो डाल देंगे सबसे पहले हम ग्राइंडिंग जार में। इसके बाद जो तली हुई प्याज है वो ऐड कर देते हैं और जो काजू है वो भी ऐड कर देंगे इसमें। और ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे हम इस तरह का। तो चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं और सालन बनाने की तैयारी करते हैं। तो हमें चाहिए यहाँ पर एक तेज़पात, दो दालचीनी के टुकड़े, तीन इलायची, शाहजीरा और थोड़ी सी काली मिर्च। यहाँ पर हमें सूखे मसालों में चाहिए डेढ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, दो टीस्पून नमक, दो टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, दो टीस्पून है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून हल्दी पाउडर। तो ये सारी चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम मसाला mutton chops बनाने की तैयारी करते हैं। इसके लिए हमने एक बड़ा सा भगोना ले लिया है और जो हमने प्याज तल के रख लिया था उसी का तेल है ये, वही यूज़ करेंगे हम। सात से आठ टेबल स्पून हम तेल डाल देंगे भगोने में। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद जो गरम मसाले हैं साबित वो ऐड कर देंगे अब। शाहजीरा, इलायची, पट्ठा और थोड़ी सी काली मिर्च। तो ये सारी चीज़ें हम डालकर थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे तेल में।
तो अब हम इसमें नेक्स्ट ऐड कर देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून। अदरक लहसुन अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें जो ग्राइंड किया हुआ पेस्ट है मसालों का, वो इसमें ऐड कर देंगे। जार को हम पानी से अच्छी तरह से धोकर ऐड कर देंगे पानी इसमें और मसालों को हम पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं भुनते हुए तो अब हम इसमें जो पाउडर किए हुए मसाले हैं, धनिया, ज़ीरा, गरम मसाला, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक, ये सारी चीज़ें हम ऐड कर देंगे। और ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद हमें अच्छी तरह से स्लो फ्लेम पर बिल्कुल अच्छी तरह से भुनना होगा। फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है। तो तेल ऊपर आने तक हम अच्छी तरह से भूनते जाएँगे मसाले को। अब हम इसमें एक चम्मच ग्रीन चिली पेस्ट ऐड कर देंगे और ये ऐड करने के बाद भी हम अच्छी तरह से भूनते जाएँगे मसालों को। मसालों को भुनना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, तभी सालन का टेस्ट अच्छा आएगा। तो तकरीबन 10 से 15 मिनट लग जाएँगे सालन को इस मसाले को भुनते हुए। तो ये देखिए 10 से 15 मिनट के बाद तेल अच्छी तरह से ऊपर आ गया है। सारे मसालों को हमने अच्छी तरह भून लिया हमने अच्छी तरह से। तो चलिए अब हम इसमें mutton chops ऐड कर देंगे। पूरे mutton chops हमने ऐड कर दिए यहाँ पर। और ये मसालों के साथ हम चॉप्स को भी अच्छी तरह से भुनते जाएँगे। फ्लेम हमने इस पॉइंट पर बिल्कुल हाई कर दी है। तो देखिए मटन के चॉप्स अच्छे से कोट हो गए हैं मसालों के साथ में, आप देख सकते हैं। अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया सारे चॉप्स को और इसको अच्छी तरह से हम भूनते जाएँगे। तो 10 मिनट तक अच्छे से भुनने के बाद अब हम इसमें दो ग्लास पानी डाल देंगे और इसको हम गलने के लिए रख देंगे अब, क्योंकि हम यहाँ पर कुकर नहीं यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पर हम भगोने में पका रहे हैं, तो इसको 20 से 25 मिनट लग जाएँगे गलने के लिए।
तो देखिए यहाँ पर हम इसका ढक्कन लगाकर 20 से 25 मिनट गलने के लिए छोड़ देंगे। तो 20 से 25 मिनट के बाद देखिए बहुत अच्छे से पक रहा है सालन। मटन भी काफ़ी अच्छी तरह से गल गया। तेल भी अच्छी तरह से ऊपर आ गया है। तो देखिए ये हमारे mutton chops masala की करी बिल्कुल तैयार है। अब हम लास्ट में इसमें डाल देंगे कबाब चीनी का पाउडर। एक चम्मच कबाब चीनी हमने लेकर इसको कूट ली थी और ये कसूरी मेथी हम ऊपर से डाल देते हैं। एक मुट्ठी कसूरी मेथी का पाउडर है। कसूरी मेथी को हमने क्रश कर लिया था अपने हाथों से और ये ऊपर से हमने डाल दिया। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता और इसके ऊपर से हम थोड़े से कोरिएंडर लीव्स को गार्निश कर देंगे और थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। तो देखिए कितना अच्छा खूबसूरत लग रहा है, टेस्ट में भी बहुत बहुत अच्छा है ये। तो बस हम पाँच मिनट इसको पकने देते हैं ताकि जो फ्लेवर्स हैं कसूरी मेथी के, कबाब चीनी के, वो अच्छी तरह से gravy में आ जाए। बस पाँच मिनट पकाकर हम इसको सर्व कर लेंगे। आप इसे वाइट राइस या फिर रुमाली रोटी, नान की रोटी या फिर बघारे खाने के साथ सर्व कर सकते। तो चलिए हमारी ये आज की recipe कंप्लीट हो गई। अगर आपको recipe पसंद आए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और शेयर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।